नमस्कार साथियों, स्वागत है आप सभी एस्पिरेंट्स का इस Iconic Aspirants पे। साथियों कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं कि आप सभी लोग अच्छे होंगे और बहुत ही अच्छे ढंग से अपने पढ़ाई को भी कर रहे होंगे। अगर बात की जाए साथियों इसी क्रम में, तो आप सबको पता होगा कि Rukmani Publication का यह बुक है, यह practice set का बुक है साथियों, जिसमें हम आपका अध्ययन करा रहे हैं। कुल इसमें 20 practice set दिए गए हैं। साथियों बता दें कि आज जो आपका practice set है वह आपका practice set नंबर 4 होने वाला है। इससे पहला practice set 1 2 3 आपका अपलोड कर दिया गया है। तो जो भी साथी नहीं देखें, आप सभी से रिक्वेस्ट है कि आप लोग चैनल के playlist में पड़ा हुआ है उसको भी देख लीजिए, तो बहुत ही आपको हेल्पफुल होगा। बात की जाए साथियों आज practice set नंबर 4 की, तो साथियों क्वेश्चन नंबर 1 से लेकर 15 तक आपका जो है यह मैथ और रीजनिंग का प्रश्न है, जो कि हम अंत में हल करेंगे। और आपका साथियों 100 से 150 तक जो प्रश्न है वो आपका जीएस का प्रश्न है, जिसको हम सबसे पहले देखेंगे। तो क्लास को आप लोग पूरा जरूर देखेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट यहाँ पे प्रश्नों का श्रृंखला दिया गया है, जो कि आपके एग्जाम में 100% पूछने की संभावना है। तो क्लास को पूरा जरूर देखिएगा साथियों। और जो भी साथी को इसका पीडीएफ चाहिए या फिर साथियों उनको एग्ज़ाम से जुड़े हुए हमसे बातें करना है या फिर कुछ किसी भी तरह का संपर्क चाहिए साथियों, तो आप हमें टेलीग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। वहाँ पे हम हर चीज़ एक्सप्लेन करते रहते हैं, हर चीज़ हम लोग बातें करते रहते हैं, ठीक है। तो कब कैसे आपका एग्ज़ाम होगा, कैसे तैयारी करना है, सभी तरह के बातों को आप करने के लिए टेलीग्राम को ज़रूर से ज्वाइन कर लीजिए साथियों। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला प्रश्न आपका कह रहा है, यहाँ ध्यान दीजिएगा, 51 प्रश्नों से, जो कि आपका सामान्य अध्ययन का है। कहता है साथियों निम्नलिखित का मिलान कीजिए। कॉलम 1 और कॉलम 2 है साथियों, इसमें आपको मिलान करना है, तो थोड़ा सा ध्यान से दीजिएगा, यहाँ मिलान कीजिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर बात की जाए साथियों इसका 51 का प्रश्नों की, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा क्या साथियों, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा यहाँ पे ऑप्शन की अगर बात की जाए तो यहाँ देख लेते हैं, इसका राइट आंसर यहाँ पे क्या हो जाएगा साथियों, तो ध्यान दीजिएगा ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सबसे पहले याद रखेंगे क्या हो जाएगा साथियों, आपका 1 कीट का हो जाएगा आपका कॉकरोच, उसके बाद साथियों पक्षी का हो जाएगा उल्लू, और सरीसृप का हो जाएगा कछुआ, और स्तनधारी जो है यह कौन सा हो जाएगा तो चमगादड़। इसका मतलब आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। इस चीज़ को आप लोग याद रखेंगे। बात की जाए अगर नेक्स्ट प्रश्न की, तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कहता है, कहता है नीचे दिए गए विकल्पों में से उस परिवर्तन को पहचानिए जिसे उत्क्रमिक किया जा सकता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट यह प्रश्न है, इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी साथियों, मोम का घोल बनाना जो होता है यह क्या होता है? तो उत्क्रमिक परिवर्तन होता है, याद रखेगा। अगर बात की जाए इसको, इसे थोड़ा सा डिटेल में, तो याद रखेंगे साथियों कि उत्क्रमिन, उत्क्रमणीय परिवर्तन जो है, यह परिवर्तन क्या होता है, तो थोड़ा सा आप लोग ध्यान दीजिएगा। जब किसी परिवर्तन को उल्टा किया जाता है तो उसे क्या कहते हैं साथियों, तो उत्क्रमीय परिवर्तन कहते हैं, याद रखिएगा। जैसे अगर बात की जाए कि इस उत्क्रमणीय परिवर्तन को ध्यान दीजिएगा, इस उत्कर्णीय परिवर्तन में साथियों क्या क्या आता है, तो बर्फ का पिघलना हो गया, कागज को मोड़ना हो गया, पानी से भाप बनाना, ये सभी जो होते हैं ये इस प्रकार के आते हैं, ठीक है। उसके बाद अगर बात की जाए तो यहाँ ध्यान दीजिएगा कि इस तरह के परिवर्तन के क-, में कारक को हटा देने के से परिवर्तन को उत्क्रमणीय किया जा सकता है, इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा। बात की जाए नेक्स्ट प्रश्न की, तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका क्या कहता है, कहता है आपकी मित्र कमजोर दांत और हड्डियों के कारण अस्वस्थ रहती है, ठीक है, थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। आपकी मित्र कमजोर दांत और हड्डियों के कारण क्या रहती है, अस्वस्थ रहती है। उनके उबरने के लिए निम्न में से कौन सा विकल्प सवितम है, मतलब स-, सही है। इसका राइट आंसर ध्यान दीजिएगा आपका हो जाएगा साथियों ऑप्शन नंबर सी, क्या हो जाएगा, दूध, सब्जी, पालक और आपका फल जो है यह राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। कहाँ यहाँ पे कहा क्या जा रहा है, अस्वस्थ है। अस्वस्थ होने का मतलब है साथियों कि उनको स्वस्थ करना है, और स्वस्थ करने के लिए क्या करना होगा, उनको दूध पिलाना होगा, सब्जी खिलाना होगा, क्योंकि सब्जी में प्रोटीन है, दूध में प्रोटीन है, पालक बहुत ही इंपॉर्टेंट है और फल, ये सभी जो है इंपॉर्टेंट है कहीं ना कहीं, इसलिए राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। बात की जाए नेक्स्ट प्रश्न की, तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, कहता है निम्नलिखित में से कौन ओजोन को नष्ट करता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट यह क्वेश्चन है साथियों, इसे याद रखिएगा। इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा साथियों आपका क्या हो जाएगा, तो ऑप्शन नंबर सी क्लोरीन हो जाएगा, याद रखेंगे। क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी क्लोरीन हो जाएगा साथियों, याद रखिएगा। और, और यह भी आप लोग याद रखिएगा कि ओजोन परत क्या होता है, तो सममात मंडल के निचली परत में, याद रखिएगा, लिखते चलिएगा, पैंतीस से पंद्रह से पैंतीस, ठीक है, पंद्रह से पैंतीस क्या होता है, तो किलोमीटर तक विस्तृत होता है, जो कि हानक हानिकारक पराबैंगनी किरणों से क्या होता है, जीवों की रक्षा करता है, ठीक है। तो इस प्रकार से चीज़ों को याद रखिएगा। नेक्स्ट पे ध्यान दीजिएगा, कहता है कड़वा स्वाद वाला भोजन प्रकृति में डैश है। कड़वा स्वाद वाला भोजन प्रकृति में डैश है कहता है, याद रखेंगे। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, तो क्षारक हो जाएगा, याद रखिएगा, ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर बात की जाए इसके बारे में तो यह भी आप लोग याद रखेंगे साथ ही कि ऐसे पदार्थ जो स्वाद में कड़वा होता है और, और याद रखेंगे कि छूने पर साबुन जैसा लगता है उसे क्षारक कहा जाता है। तो क्षारक आप लोग याद रख लेंगे कि क्षारक किसे कहा जाता है। बात की जाए क्षार लाल लिटमस पत्र जो नीला कर देता है, इसको भी आप लोग याद रखिएगा। चलिए उसके बाद अगर बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो कहता है डैश पदार्थों का जैव, जैव अब अवक्रमण कहते हैं। डैश पदार्थों का जैव अवक्रमण कहते हैं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा कौन सा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका जैविक प्रक्रियाओं द्वारा तोड़ा जा सकता है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, अब बात की जाए, थोड़ा ध्यान दीजिएगा इसके बारे में भी कि जीवाणु, कवक या अन्य जीवों के द्वारा पदार्थों के विखंडन की प्रक्रिया को क्या कहते हैं? तो जैवनीकरण कहते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और याद रखेंगे कि साथियों ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में जैविक पदार्थों के विखंडन की प्रक्रिया को किण्वन कहते हैं, यह भी आप लोग याद रखेंगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट ये सभी के चीज़ों बताया जा रहा है, सारे चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है आपको बताया जा रहा है। तो कुछ भी आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है तो इससे मिलता जुलता चीज़ को आप लोग लिख लीजिएगा। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आपको हम इसलिए एक्सप्लेन कर रहे हैं ताकि आपसे मान कर चलिए यह क्वेश्चन सेम टू सेम ना दे, अगर इससे मिलता जुलता भी प्रश्न दे तो आप उसको हल कर पाएंगे। इसी प्रयास से हम आपको क्या कर रहे हैं, एक्सप्लेन भी करते चल रहे हैं। टेलीग्राम पे आप लोग ज़रूर से जुड़ जाइएगा, आप सबसे विनती है कि टेलीग्राम पे ज़रूर से जुड़ जाइएगा और वीडियो को पूरा देखा करें, तभी आपको कोई भी चीज़ समझ में आने वाला है। साथ ही बात की जाए, ध्यान दीजिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की। नेक्स्ट प्रश्न कहता है हरे शैवाल हरे रंग के होते हैं क्योंकि, याद रखिएगा क्यों होते हैं, क्योंकि वह क्या होते हैं तो क्लोरोफिल होते हैं। ये तो बहुत ही इजी प्रश्न था, आप सबको पता होना चाहिए कि हरे शैवाल क्या होता है, क्लोरोफिल के कारण ही हरे होता है। या फिर पौधे हरे क्यों होते हैं, तो क्लोरोफिल के कारण होते हैं, इसको याद रखिएगा आप सभी लोग। चलिए उसके बाद कहता है हम जिन चीज़ों का उपभोग करते हैं वो इस धरती पर संसाधनों से प्राप्त किए जाते हैं, सिवाय किसके, जो याद रखिएगा आपका सूर्य से ऊर्जा से, सूर्य से ऊर्जा के, ठीक है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। बात की जाए तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, सूर्य की ऊर्जा का स्रोत नाभिकीय संग क्या है, नाभिकीय संलयन है, इसको याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। क्या है ऊर्जा का स्रोत, तो नाभिकीय संलयन है। अगर बात की जाए कि सूर्य एक तारा है जिसमें साथियों क्या है, तो इकहत्तर प्रतिशत हाइड्रोजन है, इस बात को आप लोग लिख लीजिएगा, कितना है, इकहत्तर प्रतिशत हाइड्रोजन है, इसको याद रखिएगा। और छब्बीस पॉइंट पाँच प्रतिशत जो है वह आपका हीलियम है, वन पॉइंट फाइव प्रतिशत आपका कार्बन है। और आपको साथियों यह भी याद रखना होगा कि सूर्य में जो है सूर्य का ऊर्जा उत्सर्जन प्रति सेकंड कितना है, तो दस के पावर छब्बीस क्या है साथियों, दस के पावर छब्बीस जूल होता है, ठीक है। तो ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो आपको हम बता रहे हैं, कुछ भी आपसे पूछा जा सकता है आने वाले एग्जाम में। बात की जाए, ध्यान दीजिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे, तो कहता है एक चालक के सिरों पर बैटरी जोड़ने से वोल्ट, वोल्ट मापी का पटन पढ़न 10 वोल्ट मिलता है। यदि चालक में 0.05 एम्पियर धारा प्रवाहित होती है तो इसका प्रतिरोध क्या होगा? बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, तो बी हो जाएगा साथियों, 200 ओम जो है इसका राइट आंसर 200 ओम हो जाएगा, ठीक है। इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट यह प्रश्न था। चलिए उसके बाद अगर बात की जाए आपका नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि पौधों में प्रकाश संश्लेषण प्रकाश ऊर्जा को डैश ऊर्जा में परिवर्तन करता है। तो इसका सही आंसर जो है आपका क्या है, इसका सही आंसर है आपका रासायनिक जो है याद रखेंगे, इसका राइट आंसर हो जाएगा। पौधों में प्रकाश संश्लेषण प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में क्या करता है, परिवर्तन करता है। इस बात को आप सभी लोग याद रखेंगे, ठीक है। और यह भी याद रखिएगा कि फ्लोएम जो है यह पत्तियों में बने भोजन पदार्थों को क्या करता है, तो पौधे के विभिन्न भागों में तक ले जाता है। कौन सा, तो यह आपका याद रखिएगा फ्लोएम। उसके बाद अगर बात की जाए नेक्स्ट, तो छिद्र क्या करता है, यह भी आप लोग याद रखिएगा कि पौधों में वाष्प उत्सर्जन की क्रिया पत्तियों के निचले हिस्से रंध्र, जो कि रंध्र छिद्र स्टोमट पोर कहते हैं, इसके द्वारा पहुंचाता है। ये सभी बात आप लोग याद रखिएगा, ठीक है। उसके बाद ध्यान दीजिएगा नेक्स्ट प्रश्न क्या कह रहा है आपका, कहता है, ध्यान दीजिएगा काफ़ी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। कहता है शिशुओं में जन्म के समय निम्नलिखित में से कौन सी हड्डी नहीं होगी, थी होती है। शिशु में जन्म के समय, बच्चों में जन्म के समय कौन सा हड्डी नहीं होता है इसमें, तो बताइएगा आप लोग। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर ए, जानुका। ठीक है साथियों, याद रखिएगा शिशुओं में जन्म के समय जानुका हड्डी नहीं होती है। नवजात शिशु के शरीर में हड्डियों की संख्या कितनी होती है, तो याद रखिएगा 300 होती है, ठीक है। और हमारे मतलब बड़े लोग, हम लोगों के शरीर में कितनी है, तो याद रखिएगा 206 होता है साथियों। इस चीज़ को याद रखेंगे। बच्चे में अधिक संख्या में क्या होती है, हड्डियाँ होती है, लेकिन जैसे जैसे बच्चे वो बड़े होते हैं तो कुछ ऐसे हड्डी होते हैं जो क्या होते हैं, अपने आप हटते जाते हैं, अपने आप विलुप्त हो जाते हैं, और अंततः उसका जो बचता है वह 206 हड्डी बचता है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ आप लोग याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ध्यान दीजिएगा, कहता है नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा फूल रात में खिलता है? तो बहुत ही यह इम्पोर्टेंट है और इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका एंजल्स ट्रम्पेट जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन ए एंजल्स ट्रम्पेट जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। याद रखिएगा साथियों, यह पौधा, यह जो फूल है यह रात को खिलता है, यह भी आप लोग बात को याद रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट यह बात है तो इसको याद रखिएगा। चलिए उसके बाद अगर नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलें तो ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट प्रश्न कहता है आपका ध्वनि जो कि एक यांत्रिक तरंग है निम्नलिखित में से किस माध्यम में यात्री नहीं कर सकती? निम्नलिखित में से किस माध्यम में यात्रा नहीं कर सकती? सॉरी साथियों, थोड़ा सा यात्री हम पढ़ लिए थे उसके लिए क्षमा चाहेंगे। यात्रा नहीं कर सकती, तो ध्यान दीजिएगा कहना क्या चाहती है, बहुत ही इंपॉर्टेंट ये इसका प्रश्न होगा और यह जो है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका, तो याद रखेंगे आपका ऑप्शन नंबर डी निर्वात जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ध्वनि जो कि एक यांत्रिक तरंग है और निर्वात में यात्रा नहीं कर सकती है, इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ध्वनि की चाल सबसे अधिक क्या होती है, ठोस होती है और उसके बाद द्रव्य और उसके बाद गैस में होती है। ठीक है, तो ये सारे के कथन को याद रखिएगा। और ध्वनि का बात की जाए तो ध्वनि जो है उसका तारतम्य आवृत्ति पर निर्भर करता है। और कान पर ध्वनि का जो प्रभाव पड़ता है वो कितना पड़ता है साथियों, तो वन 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 पट एक बटा दस सेकेंड तक रहता है। इसको भी आप लोग लिख लीजिएगा, बहुत ही इम्पोर्टेंट है। उसके बाद अगर बात की जाए नेक्स्ट प्रश्न पे तो ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कहता है, यहाँ ध्यान दीजिएगा, लैक्टोमीटर हाइड्रोमीटर जहाज़ों और पनडुब्बियों को डैश के आधार पर डिजाइन किया गया है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, थोड़ा सा यहाँ पे ध्यान दीजिएगा तो आप यहाँ पे सही कर लीजिएगा इस प्रश्न को। कहता है इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, याद रखेंगे साथियों आर्किमिडीज के सिद्धांत जो हैं इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बात की जाए इसके बारे में तो थोड़ा सा आप सभी लोग ध्यान रखेंगे कि हाइड्रोमीटर के तरल पदार्थों और का अपेक्षित घनत्व मापा जाता है और दूध की शुद्ध दूध की शुद्धता लेटोमीटर से मापा जाता है। ये सभी को सभी क्या आप लोग लिखेंगे, याद रखेंगे, लेटोमीटर, हाइड्रोमीटर, ये सभी आप लोग को बताया जा रहा है तो याद रखिएगा। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए उसके बाद अगर बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। नेक्स्ट प्रश्न क्या रहा है, आप सबको समझ में तो आ रहा है ना, बहुत ही अच्छे ढंग से हम समझाने का प्रयास कर रहे हैं, आप लोग को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा आप लोग कमेंट में ज़रूर बताइएगा और क्लास को पूरा देखिएगा, तभी आपको कोई चीज़ समझ में आएगा, कुछ पता चलेगा कि क्या लेवल है एग्ज़ाम का, कैसा एग्ज़ाम होने वाला है, कैसा प्रश्न पूछने जाएंगे, ये सभी चीज़।
निम्नलिखित में से कौन सा एक प्राकृतिक पारिस्थितिक तंत्र इकोसिस्टम है? इकोसिस्टम की बात की जा रही है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका, याद रखिएगा ऑप्शन डी रेगिस्तान जो है यह आपका इकोसिस्टम है, पारिस्थितिक तंत्र है। ठीक है, इसको याद रखिएगा। जीव विज्ञान की उस शाखा को जिसके अंतर्गत जीवधारी और उनके वातावरण के पारस्परिक संबंधों का अध्ययन करते हैं उसे पारिस्थितिक कहते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, इस बात को भी आप लोग याद रखिएगा, आपसे पूछा जा सकता है। निम्नलिखित में से कौन सा एक फूल का भाग है? फूल का भाग कौन सा है? तो याद रखिएगा इसका सही आंसर हो जाएगा आपका साथियों स्त्री केसर जो है यह फूल का भाग है। ठीक है, पुष्प पौधे का जनन अंग है और पुष्प में अंड ब्राह्मण क्या होता है तो ब्राह्मण दलपुंज होता है और आपका पुंग होता है, जायांत पाए जाते हैं, ये सभी चीज़ पाए जाते हैं। पुंगम तथा जायांत प्रजनन क्रिया में भाग लेते हैं। प्रत्येक पुष्प में स्त्री कोसर व स्त्री केसर व आपका पुंग केसर दोनों उपस्थित होते हैं। ऐसे पुष्प की उभय लिंग कहते हैं, जिसमें उदाहरण की अगर बात की जाए तो धान, गेहूं, सरसों, तिल, दलहन इत्यादि जो जितने हैं यह क्या है तो ये आपका उभय लिंग है। ठीक है, अगर आपसे पूछ दिया जाए कि तो इस प्रकार से आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद अगर बात की जाए तो कहता है निम्नलिखित में से किस विटामिन की कमी से बच्चों में सूखा रोग होता है? बहुत इंपॉर्टेंट है और इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या, तो याद रखिएगा साथियों विटामिन डी की कमी से। विटामिन डी की कमी से बच्चों में क्या होता है? सूखा रोग होता है। विटामिन डी की कमी से बच्चों में रिटेक्स नामक एक बीमारी है साथियों, यह बीमारी हो जाती है। ठीक है, तो इस बात को आप लोग याद रखिएगा। ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न कहता है आपका कि प्रोटोजोआ किस रोग के रोग कारण रोग कारण होते हैं? प्रोटोजोआ किस रोग के रोग कारण होते हैं? तो इसका याद रखेंगे, इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका मलेरिया। ठीक है, याद रखिएगा साथियों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, मलेरिया के कारण होते हैं इस बात को। अगर बात की जाए इसके बारे में तो याद रखिएगा कि साथियों लेवरस जो है, लेवरन जो है यह 1880 ईस्वी में मलेरिया के पीड़ित व्यक्ति में रुधिर मलेरिया परजीवी प्लेजियम की खोज की थी। ठीक है, तो इनका नाम आप लोग याद रखेंगे, किनका नाम? लेवरन का, जो कि 1880 ईस्वी में इनका खोज किया गया था, याद रखिएगा। चलिए उसके बाद अगर बात की जाए, कहता है एक आवेशित पिंड द्वारा किसी अन्य आवेशित या फिर अना अनावेशित पिंड पर लगाए जाने वाले बल को निम्नलिखित में से कौन सा बल कहा जाता है? तो याद रखेंगे इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह आपका हो जाएगा कौन सा? तो साथियों स्थिर विद्युत, स्थिर विद्युत बल जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, एक आवेशित पिंड द्वारा किसी अन्य आवेशित या फिर अनावेशित पिंड पर लगाए जाने वाले जो स्थिर बल होते हैं इसको क्या कहते हैं? तो इसको स्थिर विद्युत बल कहते हैं। याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ध्यान देंगे नेक्स्ट प्रश्नों पे, तो कहता है यदि प्रकाश एक दूसरे के सामने रखे गए दो दर्पणों से परावर्तित, परावर्तित हो तो कितने प्रतिबिंब बनेंगे? काफ़ी इंपॉर्टेंट है और यह जो प्रश्न है साथी, यह प्रश्न आप इमेजिन करके इसको सही भी कर सकते हैं। ठीक है, थोड़ा सा ध्यान देने योग्य यह प्रश्न है। कहता है प्रकाश एक दूसरे के सामने रखे गए दो दर्पण हैं तो दर्पणों से परावर्तित हो तो कितने प्रतिबिंब बनेंगे? आप बताइए, खुद से इमेजिन कीजिए। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका अनंत। क्या होंगे? बहुत सारे बनेंगे, अनंत बनेंगे, गिनना नहीं हो सकता उनका, जिनका गणना नहीं किया जा सकता हो उनको अनंत कहते हैं। ठीक है, उसके बाद अगर बात की जाए तो नेक्स्ट प्रश्न कहता है अधिवृक्क ग्रंथियों मानव शरीर के किस अंग में स्थित होती है? अधिवृक्क ग्रंथि जो है यह मानव शरीर के किस भाग में क्या होती है, स्थिर होती है? तो याद रखिएगा यह जो है आपका किस भाग में होगा, तो वृक्क में होगा, याद रखेंगे। किस में होगा? वृक्क में होगा साथियों, याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर बात की जाए यहाँ पे तो ध्यान दीजिएगा कि अधिक अधिवृक्क ग्रंथि से निकलने वाला जो हार्मोन्स है वह लड़ो एवं उस लड़ो एवं उड़ो हार्मोन्स कहा जाता है। ठीक है, तो यह आपसे पूछा जाएगा कि लड़ो और उड़ो हार्मोन्स कहाँ से स्रावित होते हैं या फिर उसको क्या कहा, किससे निकलते हैं, तो याद रखिएगा अधिवृक्क ग्रंथि से निकलते हैं। ठीक है, इसको आप लोग याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये है। बात की जाए, ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि सी एच ओ अभिक्रियाशील मूलक को क्या कहते हैं? साथ ही इसको याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको राइट आंसर इसका क्या हो जाएगा, तो एल्डिहाइड कहते हैं। आप लोग पढ़े होंगे एल्डिहाइड के बारे में, ठीक है, organic chemistry, inorganic chemistry class eleven twelfth का, तो आपको यहाँ पे बिल्कुल क्या हो जाएगा, सही कर देंगे आप लोग। ठीक है, अगर बात की जाए आगे तो ध्यान दीजिएगा, आगे जो आपका प्रश्न कह रहा है, क्या कह रहा है, तो ध्यान दीजिएगा। ठीक है, यहाँ ध्यान दीजिएगा आपको कि मिर्गी कह रहा है, मिर्गी से शरीर का कौन सा अंग प्रवाहित होता है। आप सभी इस बीमारी से परिचित होंगे, यह बहुत ही बहुत ही बुरा बीमारी है, कब किसको कहाँ पे हो जाए, जिसको यह बीमारी अगर है तो उसको कब कहाँ पे यह असर कर जाए कोई नहीं जानता। इसलिए जल्दी उस व्यक्ति को, जिस व्यक्ति पे यह इस प्रकार का बीमारी है, उस व्यक्ति को अकेले नहीं छोड़ा जाता है साथियों। तो याद रखिएगा, यह जो मिर्गी का प्रभाव है यह किस अंग पे पड़ता है, यह पूछा जा रहा है आपसे। तो इसका राइट आंसर जो है क्या हो जाएगा, तो मस्तिष्क पे पड़ता है। कहाँ पड़ता है, तो मस्तिष्क पे पड़ता है, याद रखिएगा। किसी भी अगर व्यक्ति को मिर्गी की बीमारी है तो याद रखिएगा कि उस व्यक्ति का इस बीमारी का जो असर है वह उसके किस अंग पे पड़ रहा है, तो मस्तिष्क पे पड़ रहा है। इस चीज़ को आप लोग याद रखेंगे। ऐसे रोगियों को क्या करते हैं साथियों, तो ऐसे रोगियों को मशीन चलाने के काम या फिर अन्य खतरनाक काम पर नहीं लगाना चाहिए, यह भी बात आप लोग याद रखिएगा। और मनुष्य के मस्तिष्क का वजन कितना होता है, तो याद रखेंगे 1400 ग्राम होता है। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात बता रहे हैं आपको, याद रखिएगा। मनुष्य का मस्तिष्क अस्थियों की खोल क्रेनियम में बंद रहता है, जो कि इस बाहरी आग, बाहरी आघात से बचाता है। ठीक है, तो ये सभी चीज़ याद रखेंगे। और हृदय का अगर भाग आपसे पूछा जाए कि मनुष्य के हृदय का भाग कितना है, ठीक है, तो याद रखेंगे 300 ग्राम है मनुष्य के हृदय का भार। ठीक है, ये सभी चीज़ आप लोग याद रखिएगा। अब पूछता है आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन कि वायुमंडलीय दाब को मापने के लिए निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक उपकरण का उप-, उपयोग किया जाता है। ठीक है, तो बहुत ही इंपॉर्टेंट है और उसको ध्यान में रखेंगे। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका बेरोमीटर। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी बेरोमीटर जो है ये आपका राइट आंसर हो जाएगा साथियों, याद रखिएगा। बेरोमीटर की सहायता से मौसम संबंधित पूर्वानुमान भी लगाया जाता है। ठीक है, तो इसको याद रखिएगा। अभी मौसम थोड़ा ख़राब चल रहा है, आप लोग देख रहे होंगे कि आज काफ़ी पानी पड़ा है साथियों, काफ़ी वर्षा हुई है, इस कारण से थोड़ा सा आपका क्लास भी हमें प्रॉब्लम हो रहा था लेने में। तो इसको राइट आंसर क्या हो जाएगा आपका बेरोमीटर, ऑप्शन बी हो जाएगा, याद रखिएगा। ठीक है, चलिए उसके बाद अगर बात की जाए तो चलिए आगे हम बढ़ते हैं। कहता है आगे साथियों ध्यान दीजिएगा, पावो क्रिस्टेस क्रिटेसस जो है को सामान्य डैश के रूप में जाना जाता है। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको ध्यान दीजिएगा। पावो क्रिस्टेटस जो है इसको याद रखेंगे, इसको सामान्य रूप में जाना जाता है, मतलब इसको किस रूप में और भी जाना जाता है, तो याद रखेंगे। इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका वो हो जाएगा आपका मोर। ठीक है, मोर को पावो क्रिस्टेटस के रूप में जाना जाता है, यह बात आप लोग याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बात की जाए अगर इसके बारे में तो साथियों मोर जो है यह श्रीलंका का राष्ट्रीय पक्षी है, ठीक है। मोर क्या है? तो श्रीलंका के राष्ट्रीय पक्षी है। और मोर को राष्ट्रीय पक्षी 26 जनवरी उन्नीस को घोषित किया गया था, यह भी याद रखेगा। भारत का राष्ट्रीय पुष्प कमल है, ये सभी बात आप लोग याद रखेंगे, ये सब बेसिक चीज़ है, आपको पता होना चाहिए। भारत का राष्ट्रीय पशु कौन है? तो याद रखिएगा आपका बाघ है। बाघ में कौन सा प्रजाति का बाघ है? तो याद रखिएगा पैंथेरा टाइग्रिस बाघ, ठीक है। ये सभी चीज़ हम आपको क्लास फर्स्ट में भी बता दिए थे, पहला क्लास में भी। कहता है निम्नलिखित में से क्या ठोस अवस्था ठोस अपशिष्ट का जैव अपघटनीय रूप है? बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा। इसका सही आंसर जो है वो आपका हो जाएगा ऑप्शन ए, कंपोस्ट जो है इसका राइट आंसर है, ठीक है। कंपोस्ट ठोस अपशिष्ट का जैव अपघटनीय रूप है, जिसे याद रखेंगे, जिसे अन्य जीवित चीज़ों द्वारा तोड़ा जा सकता है, मुख्य रूप से पौधे या फिर पशु स्रोत से आते हैं और इस प्रकार के चीज़ों को क्या कहते हैं? तो कंपोस्ट कहते हैं, ठीक है। ये सारे के सारे चीज़ों को आप लोग याद रखिएगा। हम प्रयास कर रहे हैं कि आपको बहुत ही अच्छे ढंग से बताएं, क्लास कितना भी बड़ा हो लेकिन आपको क्लियर करवा के जाएं, यह मेरा प्रयास है, ठीक है। तो अच्छे ढंग से समझिएगा। चलिए, कहता है नेक्स्ट प्रश्न कि निम्नलिखित में से कौन सी ध्वनि तरंग की एक विशेषता नहीं है? ध्वनि तरंग की जो विशेषता नहीं है वो पूछा जा रहा है, तो याद रखिएगा आपका क्या हो जाएगा, तो आपका ऑप्शन नंबर सी जो है साथियों, ठीक है, सो ऑप्शन नंबर सी जो है यह आपका क्या है, तो ध्वनि तरंग का विशेषता नहीं है, याद रखेंगे। नेक्स्ट प्रश्न कहता है निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ ऊर्ध्व प्रवातक की प्रक्रिया से गुजरता है? ऊर्ध्व प्रपातक की प्रक्रिया से जो, जो गुजरता है तो ये कौन सा हो जाएगा? याद रखिएगा आपका आयोडीन जो है यह राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है साथियों, याद रखिएगा। बात की जाए, ध्यान दीजिएगा नेक्स्ट प्रश्नों पे, तो यहाँ चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ध्यान दीजिएगा काफ़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट इसमें प्रश्न है साथियों, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। देखिएगा यहाँ से आपको बहुत सारे प्रश्न लड़ेगा, हंड्रेड परसेंट हम आपसे दावा कर रहे हैं। ऊर्जा अंतरण ऊर्जा अंतरण के 10% नियम का प्रतिपादन किसके द्वारा किया गया था? तो इसको याद रखेंगे, यह किसके द्वारा किया गया था? तो रेमंड, याद रखेंगे रेमंड लिंडमैन के द्वारा किया गया था। बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखेगा, ठीक है। अगर बात की जाए साथियों तो यह भी याद रखेंगे कि पारिस्थितिक तंत्र में ऊर्जा का स्थानांतरण एक दिवसीय होता है और लिंडमैन के नियम के अनुसार शाकाहारी जंतु उत्पादन की शुद्ध प्राथमिक उत्पादकता का दस प्रतिशत भाग अपने में संचित या फिर स्थित करता है। जब कोई मांसाहारी इस शाकाहारी जंतु को खाता है तो उसे शाकाहारी का क्या होता है, दस प्रतिशत ऊर्जा संचित करता है। इस प्रकार के कथन किनका था? तो इन प्रकार के कथन लिंडमैन का था। ठीक है, ये सभी के सभी चीज याद रखिएगा। नेक्स्ट अगर बात की जाए तो कहता है एथेनॉल डैश के द्वारा निर्मन निर्मित होता है। एथेनॉल डैश के द्वारा निर्मित होता है साथियों। इसका राइट जो आंसर है वह आपका हो जाएगा क्या? तो याद रखेंगे आपका ऑप्शन नंबर बी इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, ठीक है, याद रखेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट यह प्रश्न है तो इसको याद रखिएगा। चलिए आगे हम बढ़ते हैं। कहता है फ्लोरीन इनमें से किसका अपरूप है? फ्लोरीन जो है इनमें से किसका अपरूप है? तो याद रखिएगा कार्बन का। किसका है? कार्बन का है। बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फ्लोरीन की संरचना एक फुटबॉल की तरह होती है और फ्लोरीन के अणु में अगर बात की जाए तो साठ सत्तर या उससे अधिक क्या होता है तो कार्बन परमाणु भी पाए जाते हैं। ठीक है, इसको याद रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट ये सभी चीज़ है। बात की जाए, ध्यान दीजिएगा नेक्स्ट कहता है केसिन एक प्रोटीन है जो डैश में पाया जाता है। ध्यान दीजिएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका दूध। क्या हो जाएगा साथियों? दूध हो जाएगा, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर बात की जाए कुछ और भी प्रमुख प्रोटीन की तो याद रखिएगा साथियों कि आपका जीन जो है यह क्या है, तो मक्का में पाया जाने वाला प्रोटीन है जीन। ठीक है, इसको याद रखिएगा। उसके बाद आपका कोलेजन जो है, कोलेजन किस में पाया जाता है, तो तंतुमय संयोग ऊतक के, के निर्माण में प्रयुक्त होता है। और आपका फाइब्रोस जो है यह आपका रेशम तथा मकड़ियों में के धान के निर्माण में क्या होते हैं, उसके कारण पाए जाते हैं। तो ये सभी जो प्रोटीन है काफ़ी इंपॉर्टेंट है और आने वाले एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है, इसलिए हम बता रहे हैं। बात की जाए नेक्स्ट प्रश्न की, कहता है पीतल इनमें से किसका मिश्रण है? पीतल जो है इनमें से किसका मिश्रण है, तो याद रखिएगा आपका किसका मिश्रण है, यह आपका जस्ता तीस प्रतिशत है और सत्तर प्रतिशत तांबा है। तो याद रखेंगे आपका ऑप्शन बी जो है यह क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बात की जाए, ध्यान दीजिएगा नेक्स्ट कहता है निम्नलिखित में से कौन से जीवाणु फलीदार पादपों की मूल प्रवर्तिकाओं के निर्माण से संबंधित है? तो इसका राइट आंसर जो है वह क्या है, इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा ऑप्शन डी, क्या हो जाएगा, राइजोबियम। राइजोबियम जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। राइजोबियम क्या है साथियों, तो राइजोबियम की अगर बात की जाए तो यह एक प्रकार की क्या है, जीवाणु में वायुमंडल की स्वतंत्रता नाइट्रोजन और नाइट्रोजन यौगिक में बदलने की सार्थक होती है, इसको याद रखिएगा। ठीक है, यह चीज़ आप लोग याद रखिएगा कि इम्पोर्टेंट है। ध्यान दीजिएगा नेक्स्ट प्रश्न पे, तो कहता है भेड़ की त्वचा की एक पतली परत के साथ ऊन निकालने की प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? ध्यान देंगे, इसको क्या कहते हैं? तो कतरन कहते हैं। क्या कहते हैं? कतरन कहते हैं, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। भेड़ की त्वचा से पतली परत के साथ ऊन निकालने की जो क्रिया है उसको कतरन कहते हैं। और भेड़ की त्वचा के उतारने गए बालों को धोकर उसकी क्या की जाती है साथियों? तो चिकनाई, धूल और गर्त निकालने की प्रक्रम को क्या कहते हैं? तो अभी मार्जन कहते हैं। ठीक है, इस प्रकार से सारे चीज़ को याद रखिएगा। आगे बात की जाए तो कहता है यदि वस्तु को अनंत और किसी अवतल लेंस के ऑप्टिक सेंटर जीरो के बीच रखा जाता है तो अपवर्तन के बाद प्रतिबिंब कैसा बनेगा? बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका राइट आंसर जो है वह क्या हो जाएगा? तो याद रखेंगे इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका साथियों क्या हो जाएगा? तो आपका हो जाएगा हासित, अर्थात छोटा हो जाएगा, याद रखिएगा ऑप्शन बी। ठीक है, इस चीज़ को आप लोग याद रखिएगा, ध्यान दीजिएगा। नेक्स्ट प्रश्न कहता है आपका कि सार्वभौमिक सूचकों में चार से पाँच का पीएच मान क्या इंगित कराता है? बहुत इंपॉर्टेंट है और इसका राइट आंसर जो है वह हो जाएगा आपका क्या? तो याद रखिएगा दुर्लभ अम्ल को करता है। किसको करता है? दुर्लभ अम्ल को इंगित करता है। पीएच मान जीरो से अगर चौदह तक की व्यक्त किया जाए तो याद रखिएगा पीएच मान सात जो कि अम्लीय है और उदासीन होता है, इसको याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आगे बात की जाए तो याद रखेंगे कहता है गड़गड़ाहट की आवाज़ डैश की वजह से होती है। गड़गड़ाहट की आवाज़ डैश की वजह से होती है, तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा साथियों? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ध्वनि के बादलों और भूमि जैसी कई परावर्तक सतहों से क्रमिक परावर्तन के कारण क्या होती है यह गड़गड़ाहट की आवाज़ जो है यह बिल्कुल यह इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, इस बात को आप लोग याद रखिएगा। अगर बात की जाए साथियों यहाँ पर ध्यान दीजिएगा कि अगर आपसे और भी कुछ पीएच मान पूछा जाए तो याद रखेंगे कुछ इंपॉर्टेंट पीएच मान हम आपको बताते हैं, जिसमें साथियों अगर बात की जाए दुर्लभ क्षारीय की तो उसका दस सात से दस होता है पीएच मान। अगर आपसे पूछा जाए प्रबल क्षारीय की तो उसका दस से चौदह होता है। उदासीन की पूछा जाए तो सात का हम आपको बता दिए थे। प्रबल अम्लीय का पूछा जाए तो जीरो से चौदह होता है। तो ये सभी के सभी पीएच मान आप लोग याद रखिएगा। पीएच मान काफ़ी इंपॉर्टेंट है और हर एग्जाम में पूछा जाता है। ठीक है, चलिए उसके बाद अगर बात की जाए नेक्स्ट प्रश्न पे तो ध्यान दीजिएगा, कहता है आधुनिक मनुष्य का वैज्ञानिक नाम क्या है। यह प्रश्न बहुत ही आसान है, इसका हंड्रेड परसेंट आप सभी लोग उत्तर भी जानते होंगे।
इसका राइट आंसर जो है साथी वो हो जाएगा क्या, तो याद रखेंगे होमो सेपियंस कहा जाता है। ठीक है, आधुनिक मनुष्य जो है, हम लोग जो मनुष्य हैं, हम लोगों का वैज्ञानिक नाम क्या है, तो हेमोसोप होमोसेपियंस है साथियों, याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन की तो ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट प्रश्न आपका कहता है भोजन की ऊर्जा को किसमें मापा जाता है। भोजन की जो ऊर्जा है साथी वो आपका किसमें मापा जाता है, तो कैलोरी में मापा जाता है। यह भी प्रश्न बहुत ही आसान है, इसको भी आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, चलिए उसके बाद अगर बात की जाए तो कहता है गोल गुंबद किस सदी में बनाया गया था। गोल गुंबद किस सदी में बनाया गया था, तो याद रखेंगे गोल गुंबद जो है यह आपका सत्रहवीं सदी में बनाया गया था साथियों, याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। किस सदी में बनाया गया था, तो सत्रहवीं सदी में बनाया गया था। इस गुंबज का निर्माण साथियों फारसी वास्तुकार दालुब के याकृत ने की करवाया था। कब करवाया था, तो सोलह सौ छप्पन ईस्वी में करवाया था, याद रखिएगा। गोल गुंबज कहाँ है, तो बीजापुर के सुल्तान मोहम्मद अली आदिल शाह का मकबरा है, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। ये सभी प्रश्न आपसे हंड्रेड परसेंट पूछने की संभावनाएं बन रही है, ध्यान दीजिएगा। यहाँ पे कहता है समुद्र तक पहुँचते पहुँचने समुद्र तक पहुँचते पहुँचते नदी का प्रवाह धीमा हो जाता है तथा यदि अनेक धाराओं में विभाजित हो जाती है जिनको डैश कहा जाता है। तो याद रखिएगा इसका राइट जो आंसर है वह आपका हो जाएगा वित वितरिका। क्या हो जाएगा, वितरिका जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा। वितरिका जो है साथियों यह नदियों में वृद्धावस्था में क्या सूचक है, याद रखिएगा। और कोसी नदी की वितरिका प्रसिद्ध है, यह भी याद रखिएगा। कोसी नदी अपनी मार्ग बदलने के लिए प्रसिद्ध है। समुद्र के से नदियों के मिलने से पूर्व डेल्टा का निर्माण होता है। तो ये सारे के सारे जो फैक्ट हैं आपको पॉइंट वाइज हम बता रहे हैं, इस सारे को आप लोग नोट डाउन करते चलिएगा। बात की जाए नेक्स्ट प्रश्न की तो कहता है वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार जनसंख्या की दृष्टि से देश का दूसरा सबसे बड़ा राज्य कौन सा है। तो याद रखेंगे साथी इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या, तो महाराष्ट्र है। ठीक है, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा आप सभी। अगर बात की जाए आगे तो यहाँ ध्यान दीजिएगा आप सब लोग। कहता है निम्नलिखित देशांतरों में कौन सा भारत की प्रमाणिक मध्यमाह रेखा कहलाता है। ठीक है, तो यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है और इसका बात की जाए तो इसको याद रखिएगा, आपका राइट आंसर हो जाएगा साथियों क्या, तो बयालीस डिग्री तीस मिनट पूर्वी जो है यह आपका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा आप। ठीक है, यह क्या है, तो यह मध्यमाह रेखा है, आपको याद रखना होगा। यह रेखा उत्तर प्रदेश के नैनी से गुजरती है। कहाँ से गुजरती है, लिख लेंगे, यह उत्तर प्रदेश की नैनी से गुजरती है।
बहुत इंपॉर्टेंट है। और पृथ्वी की उत्तरी से दक्षिणी ध्रुवीय को मिलाने वाली या फिर उत्तर दक्षिण दिशा में खींची गई काल्पनिक रेखा को क्या कहते हैं? तो मध्य यह कर, मध्य यह रेखा कहते हैं, ठीक है। तो इसको आप लोग याद रखिएगा कि मध्य रेखा किसे कहते हैं, तो आपसे पूछा जाएगा तो आप लोग याद रखिएगा किसको कहते हैं, तो पृथ्वी को उत्तरी एवं दक्षिणी ध्रुव को मिलाने वाली रेखा को कहते हैं। ध्यान दीजिएगा आगे जो आपका क्वेश्चन है उस पर कहता है बिहार का निम्नलिखित में से कौन सा नृत्य गुजरात में किए जाने वाले गरबा के समान है? बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका राइट जो आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका साथियों झुमरी नृत्य जो है। झुमरी नृत्य जो है यह साथियों गुजरात का जो लोक नृत्य है गरबा, उससे क्या है तो उससे मिलता जुलता है। इस तरह के चीज़ों को आप लोग याद रखिएगा। बात की जाए अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की तो कहता है निम्न में से सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला कौन सी है? सबसे बड़ी जो पर्वत श्रृंखला है वह आपका कौन है? तो याद रखिएगा साथियों वह आपका हो जाएगा एंडीज जो है यह सबसे बड़ी पर्वत श्रृंखला है, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और याद रखेंगे कि यह दक्षिण अमेरिका महाद्वीप के पश्चिमी तट पर से क्या है साथियों दक्षिण तक लगभग 7000 किलोमीटर लंबी क्या हो साथियों क्षेत्र तक फैली हुई है। तो इसको आप लोग याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। और साथियों यह भी याद रखेंगे कि इसकी सबसे ऊंची जो चोटी है उसको वो क्या कहते हैं, ठीक है, तो याद रखिएगा इसका जो एंडीज का सबसे ऊंची चोटी है इसको क्या कहते हैं, तो इसको एकांकावा, एकांकुआ कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं तो याद रखिएगा एक का लिख लेंगे कहीं पे आप लोग, एकांक का गुआ, ठीक है, एकांक को गुआ कहते हैं साथियों। इस प्रकार से आप लोग लिख लीजिएगा, थोड़ा सा मेरा पेन ठीक से नहीं चल पाता है। चलिए उसके बाद अगर बात की जाए तो ध्यान दीजिएगा, कहता है राष्ट्रीय पर्यावरण अभियांत्रिक अनुसंधान संस्था कहाँ स्थित है? तो साथ ही इसका जो राइट आंसर है वह आपका हो जाएगा नागपुर में स्थित है। याद रखिएगा साथियों, नीरी पर्यावरण विज्ञान एवं इंजीनियरिंग से संबंधित अनुसंधान जो है यह आपका सी एस I R को व्यापारिक सुझाव देता है और यह वैज्ञानिक और प्रौद्योगिकी अनुसंधान परिषद के का अनुसंधान संस्थाएं हैं। इसकी स्थापना साथियों उन्नीस सौ अंठावन में हुई थी और भारतीय चमड़ा रंगा एवं जूट संस्था कानपुर में भी स्थित है। यह भी सब चीज़ आप लोग याद रखिएगा। बात की जाए आगे तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है भारत में गरीबी रेखा का आकलन करने के लिए किस विधि का प्रयोग किया जाता है? तो याद रखिए, गरीबी रेखा का जो आकलन करने हेतु विधि का प्रयोग किया जाता है वह कौन सा है? तो उपयोग विधि का, मतलब साथियों उपयोग विधि का प्रयोग किया जाता है, याद रखेंगे। भारत में गरीबी को मापने हेतु खर्च अथवा उपयोग विधि का प्रयोग किया जाता है। और भारत में गरीबी रेखा का आकलन करने के लिए साथियों क्या होता है? तो याद रखिएगा उपयोग विधि का होता है। योजना आयोग ने गरीब मापने के लिए, गरीबी मापने के लिए विधि की समीक्षा करने हेतु साथियों जून 2012 में एक विशेष समूह का गठन किया था। विशेष समूह अर्थात विशेष टीम का गठन किया था और इस विशेष समूह की अध्यक्षता में साथियों सी रंगाराजन ने भी क्या थे साथियों, तो सी रंगाराज भी थे, याद रखिएगा, आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, चलिए उसके बाद अगर बात की जाए तो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आप ध्यान दीजिएगा। कहता है संविधान का बानवा संशोधन संबंधित है किससे? संविधान का जो बानवा संशोधन है यह आपको किससे संबंधित है? तो याद रखिएगा यह आपका दल बदल से संबंधित है। ठीक है, दल बदल से संबंधित है, याद रखिएगा। दल बदल का उल्लेख संविधान के दसवीं अनुसूची में साथियों शामिल की गई है और इसे संविधान के बहत्तरवें संविधान संशोधन उन्नीस सौ पचासी द्वारा जोड़ा गया था। इस बात को आप लोग याद रखिएगा। चलिए बात की जाए नेक्स्ट प्रश्न पे, तो यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा। कहता है संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को स्वीकृति किया गया था कब? संविधान सभा द्वारा भारतीय संविधान को कब स्वीकृति किया गया था? तो याद रखिएगा आपको 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को स्वीकृति किया गया था संविधान सभा द्वारा। ठीक है, यहीं आपसे पूछ लिया जाए कि संविधान को लागू कब किया गया था, तो यहाँ पे आप गलती बिल्कुल मत कीजिएगा, क्योंकि यहाँ पे ऑप्शन 26 जनवरी भी दिया हुआ है, तो बहुत सारे लोग यहाँ पे यह गलती कर देते हैं। लेकिन 26 जनवरी को याद रखिएगा पूर्ण रूप से संविधान अपना लागू हुआ था। ठीक है, इसे अपनाया कब गया था? तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को। ठीक है, तो ये सभी जो गलती है बिल्कुल भी मत कीजिएगा, यहाँ छोटा-छोटा गलती ही हम सबको पीछे ढकेल देता है कंपटीशन से। बात की जाए अगर नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो कहता है सिक्किम एक नया राज्य बना कब? तो याद रखिएगा साथियों सिक्किम जो है यह कब अपना नया एक राज्य बना था? तो यह आपका हो जाएगा साथियों छत्तीसवें संविधान संशोधन द्वारा बना था। ठीक है, इसको याद रखिएगा छत्तीसवें संविधान संशोधन द्वारा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है यह बात याद रखिएगा। चलिए उसके बाद अगर बात की जाए तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, कहता है दामोदर, दामोदर किसकी सहायक नदी है? दामोदर जो है साथियों यह किसकी सहायक नदी है? तो याद रखिएगा दामोदर आपका हुगली का सहायक नदी है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बहुत ही यह इंपॉर्टेंट साथियों। अगर बात की जाए गंगा की सहायक नदी तो याद रखेंगे आप लोग यमुना, गंडक, घाघरा, कोसी है। ठीक है, तो इस प्रकार से आप लोग याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए उसके बाद अगर बात की जाए साथियों तो आगे चलते हैं हम। आगे जो आपका है वह प्रश्न है, साथ ही क्या कहता है वह प्रश्न, आपको ध्यान दीजिएगा। कहता है कि गौतम बुद्ध के समय का प्रसिद्ध वैद्य जीवक किसके दरबार से संबंधित थे आप? ठीक है, गौतम बुद्ध के समय का जो बात की जा रही है साथियों कि गौतम बुद्ध के समय, एक मिनट, गौतम बुद्ध के समय जो प्रसिद्ध वैद्य जीवक था किसके दरबार से संबंधित था? ठीक है, तो याद रखिएगा काफ़ी इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है और यह प्रश्न काफ़ी फेमस है, खासकर bpsc में तो यह प्रश्न दबा कर पूछा गया है। इसका राइट जो आंसर हो जाएगा वो आपका बिंबिसार हो जाएगा, याद रखेंगे। ठीक है साथियों, बिंबिसार के शासनकाल में बिंबिसार के दरबार में रहता है, याद रखिएगा। और महात्मा बुद्ध की सेवा में बिंबिसार ने राजवैद्य जीवक को क्या किया था, तो उनको जीवक को भेजा था, याद रखिएगा। ठीक है, जीवक बहुत ही इंपॉर्टेंट है साथियों, जीवक से बहुत ही प्रश्न पूछा जाता है, इसलिए आप लोग याद रखिएगा। ठीक है, और अवंती के राजा राजसेन, अवंती के राजा महासेन, सॉरी साथियों, अवंती के राजा महासेन चंड प्रद्योत जब पांडु क्या थे, पांडु रोग से ग्रसित थे, तो उस समय भी साथियों बिंबिसार ने जीवक को ही उसकी क्या की थी, सेवा के लिए भेजा था। ठीक है, तो ये सारे के सारे चीज़ों को आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद कहता है आपका नयन, नयनार कौन थे, नयनार जो थे वो कौन थे, याद रखिएगा। यह आपका खुद आएंगे कौन, तो वह सेब थे साथियों, याद रखिएगा। नयनार जो थे वह सेब संत थे और नयनारों की संख्या कितनी थी, तो आप याद रखेंगे तिरसठ था, इसको याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको याद रखिएगा। अगर बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो कहता है गुप्त काल में किस धातु के सर्वाधिक सिक्के जारी किए गए थे, इंपॉर्टेंट है बहुत ज़्यादा, याद रखिएगा। आपका हो जाएगा क्या साथियों, तो सोने के सिक्के जो है यह गुप्त काल में सर्वाधिक जारी किए गए थे। और भारत में सबसे पहले हिंद, याद रखिएगा, भारत में सबसे पहले हिंद यूनानियों ने ही क्या किया था, तो सोने के सिक्के जारी किए थे। इसको भी आप लोग वेरी वेरी इंपॉर्टेंट के माध्यम से याद रखिएगा, फैक्ट के माध्यम से याद रखिएगा। ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे थोड़ा सा कहता है आपका जो साथियों 106 नंबर प्रश्न है, कहता है, ध्यान दीजिएगा, कहता है निम्न में से किस वर्ष सहकारिता आयोग ने अपना प्रतिवेदन सरकार को सौंपा था। साथ ही याद रखेंगे, बहुत इंपॉर्टेंट है। और यह आपका सरकारिता जो रिपोर्ट है, सरकारिता आयोग है, ये कई बार आपको बताया गया है ये रिपोर्ट के बारे में। तो इसको जो राइट आंसर हो जाएगा वह हो जाएगा आपका साथियों वर्ष नाइनटीन नाइनटी एटी एट में। ठीक है, सरकारिया जो रिपोर्ट है साथियों, यह आयोग का, का प्रतिवेदन सौंपा गया था 1988 में सौंपा गया था। इसमें साथियों याद रखेंगे कि तीन सद-, तीन सदस्यीय सरकारी आयोग का गठन भारत सरकार ने जून 83 में किया था। ठीक है, याद रखिएगा 1983 में, सॉरी 1983 में किया गया था साथियों। इसका कार्य क्षेत्र भारत के केंद्र राज्य संबंध से संबंधित शक्ति संतुलन पर अपने संतुलित देना था और इस आयोग ने केंद्र राज्य संबंधों के सुधार की दिशा में दो सौ सैंतालीस सिफारिशें प्रस्तुत की थी। तो ये सारे के सारे इंपॉर्टेंट बात आप लोग याद रखिएगा। कहता है नेक्स्ट क्वेश्चन कि निम्नलिखित में से कौन दोनों नाम संबंधित हैं, कौन दोनों नाम संबंधित हैं? तो याद रखेंगे यह जो है आपका क्या हो जाएगा साथी, यह आपका सॉसर फुटबॉल जो है यह आपका राइट आंसर हो जाएगा, सांसर फुटबॉल। ठीक है, फुटबॉल खेल का जन्म इंग्लैंड में हुआ है, यह भी बात याद रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। और फीफा की स्थापना कब हुई है तो 1904 में हुआ था। ये सभी के सभी चीज़ आप लोग याद रखिएगा। निम्न में से कहता है साथियों कि संविधान के किस भाग में अंतर्राष्ट्रीय व्यापार वाणिज्य तथा समागम का वर्णन है? तो बहुत इंपॉर्टेंट है और इसका राइट आंसर जो है वह आपका हो जाएगा साथियों, क्या हो जाएगा तो ऑप्शन ए हो जाएगा। याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है, ऑप्शन जो है आपका क्या हो जाएगा साथियों, ए हो जाएगा। और बात की जाए यहाँ पे ध्यान दीजिएगा थोड़ा सा, तो यहाँ पे साथियों यह भी याद रखिएगा कि अनुच्छेद जो है आर्टिकल अनुच्छेद 301 घोषणा करता है कि संपूर्ण भारतीय क्षेत्र में क्या होगा तो व्यापार वाणिज्यिक तथा समागम क्या होगा, स्वतंत्र होंगे, सभी के लिए क्या होंगे, स्वतंत्र होंगे। यह आपका भारतीय संविधान की अनुच्छेद 301 घोषणा करता है। ठीक है, तो इस प्रकार के सारे चीज को याद रखिएगा। वह आप चलते आगे चलते हैं साथियों, तो ध्यान दीजिएगा। कहता है भारतीय संविधान के किस भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में वस्तु एवं सेवा कर परिषद जीएसटी का उल्लेख किया गया है? याद रखेंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका साथियों ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सी, अनुच्छेद 279 क में कहा गया है। याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। और यह बात याद रखेंगे ये एक सौ एक सौ एकवें संविधान संशोधन अधिनियम 2016 के द्वारा साथियों देश में एक साथियों इसे जोड़ा गया था, तो इसको याद रखेगा। इस प्रणाली का मार्ग प्रस्तर कर वस्तु एवं सेवा का कर का परिषद का प्रावधान किया गया था, तो इस बात को याद रखेंगे। कि नेक्स्ट क्वेश्चन पे आप ध्यान दीजिएगा, कहता है सत्य शोधक समाज की स्थापना किसने की थी? काफ़ी इंपॉर्टेंट है साथियों, और इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ज्योतिबा फूले के द्वारा सत्य शोधक समाज की स्थापना की गई थी। आप जब आधुनिक भारत के इतिहास में साथियों सामाजिक और धार्मिक सुधार आंदोलन पढ़ेंगे तो उसी क्रम में साथियों ये ज्योतिबा राव फुले का भी आप उद्देश्य को पढ़ेंगे, इनके द्वारा किए गए बदलाव को पढ़ेंगे, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के बदलाव को पढ़ेंगे, तो ये सभी आपको उसमें पढ़ने को मिलेगा आधुनिक भारत के इतिहास में। बात की जाए, ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन कहता है कि किसने 1840 के करीब कूका आंदोलन को आरंभ किया था? याद रखेंगे साथ ही कूका आंदोलन को प्रारंभ करने वाला कौन था? तो याद रखेंगे भगत जवाहर जवाहर मल थे साथियों, याद रखेगा, जो कि क्या क्या करते हैं तो 1840 ईस्वी के करीब भगत जवाहर मल जो थे इन्होंने कूका आंदोलन प्रारंभ किया था और इस आंदोलन का उद्देश्य था सिख धर्म में फैली बुराइयों एवं सामाजिक संबंध विश्वास को दूर करना। ठीक है, ये सभी आप लोग याद रखिएगा। नेक्स्ट अगर बात की जाए तो ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे कहता है यहाँ पे कि निम्नलिखित उपायों में से किन्हीं मुद्रा स्मृति कम करने के लिए प्रयोग किया जाता है। याद रखिएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका साथी क्या, तो इसका उपयुक्त में से सभी जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। बात की जाए, ध्यान दीजिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन के, कहता है किस बौद्ध सन्यासी के प्रभाव में आकर अशोक बौद्ध धर्म का अनुयायी बन गया? तो याद रखिएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या, तो याद रखेंगे उपगुप्त के द्वारा। ठीक है, उपगुप्त के प्रभाव में अशोक आकर क्या होते हैं तो बौद्ध धर्म को अपनाते हैं और साथियों बौद्ध धर्म के अनुयायी बन जाते हैं, याद रखेंगे इस बात को। कहता है नेक्स्ट क्वेश्चन कि इंडिका हाउस कहाँ स्थित है? इंडिका हाउस साथियों याद रखिएगा आपका कहाँ स्थित है, तो यह आपका लंदन में स्थित है, याद रखिएगा। ठीक है, और इंडिका हाउस की स्थापना 1905 ईस्वी में किसके द्वारा की गई थी? तो श्यामजी कृष्ण वर्मा के द्वारा की गई थी, याद रखिएगा। Indian home rule society Bharat से बाहर विदेश धरती पर सबसे पहली बार और सबसे महत्वपूर्ण क्रांति संस्था थी, इसको भी आप लोग याद रखिएगा। बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन की तो कहता है नेक्स्ट प्रश्न आपका, निम्नलिखित निम्नांकित भारत के किस राज्य में सर्वाधिक रामसर साइट है? याद रखिएगा रामसर साइट जो है यह आपका कहाँ है, तो यह आपका उत्तर प्रदेश में है साथियों, याद रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। भारत में सर्वाधिक रामसर साइट जो तमिलनाडु में स्थित है, यह भी याद रखिएगा। कुल कितने हैं तमिलनाडु में, तो चौदह है, ठीक है, चौदह है, याद रखिएगा। नेक्स्ट प्रश्न कहता है छाया मंत्रिमंडल किसकी प्रशासनिक व्यवस्था की विशेषताएं हैं? तो याद रखिएगा छाया मंत्रिमंडल की विशेषताएं पूछा जा रहा है, इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका साथियों ब्रिटेन की। ठीक है, याद रखिएगा ब्रिटेन की हो जाएगी, याद रखेंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जहां विपक्ष को के द्वारा भी एक मंत्रिमंडल का गठन किया जाता है जो कि सरकार का समानांतर राष्ट्र की समस्या का पर क्या करता है, तो छाया मंत्रिमंडल इसको कहा जाता है। बात की जाए नेक्स्ट तो याद रखिएगा कहता है एशियाटिक सोसाइटी का ऑफ बंगाल के संस्थापक कौन थे? याद रखेंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सर विलियम जोन्स हो जाएंगे। ठीक है, सर विलियम जोन्स जो थे साथियों, इन्होंने सत्रह सौ चौरासी में कलकत्ता में सर विलियम जोन्स ने एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी और इसका उद्देश्य था सामाजिक तथा प्राकृतिक इतिहास, पुरातत्व संबंधित कला इत्यादि का क्या करना, तो अध्ययन करना। तो इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट है आपका, ध्यान दीजिएगा, कहता है मिरात उल सैयद अखबार का प्रकाशन किसने किया था, या फिर एक सेकेंड, या फिर मिरात उल सैयद अखबार को प्रकाशित करवाने करवाए थे किसने? तो एक प्रकार का वही प्रश्न हो गया जो हम बोले हैं उसी प्रकार का। ठीक है, तो याद रखिएगा इसका जो राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा हो जाएगा, तो याद रखिएगा राजा राम मोहन राय के द्वारा। ठीक है साथियों, 1822 ईस्वी में राजा राम मोहन के द्वारा, राजा राम मोहन राय के द्वारा, सॉरी साथी, इसको प्रकाशित किया गया था और यह एक साप्ताहिक समाचार पत्र था, याद रखिएगा। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। आगे चलते हैं हम, कहता है आगे ध्यान दीजिएगा यहाँ पे थोड़ा सा, हाँ अब ध्यान दीजिएगा, कहता है फिनिक्स फार्म की स्थापना निम्नलिखित में से किस व्यक्ति के द्वारा की गई थी? तो फिनिक्स फार्म जो है साथियों यह आपका महात्मा गांधी के द्वारा की गई थी, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। और महात्मा गांधी ने जॉन र-, जॉन रकिस, ठीक है, नाम लिख लीजिएगा याद, जॉन रकिस ने अनूट दिल लास्ट के पठन से प्रेरित होकर 1904 ईस्वी में क्या किया था साथियों, तो डरबन के उत्तर पश्चिम क्षेत्र में सत्याग्रह, सर्वोदय और अहिंसा का प्रयोग करते हुए हुए फिनिक्स फार्म की स्थापना की थी। तो ये सभी याद रखिएगा, आपसे पूछ देगा किन के प्रभाव में आए थे महात्मा गांधी और फिनिक्स, फिनिक्स फार्म की स्थापना की थी, तो नाम को याद रखिएगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे अगर हम बात करें तो आगे ध्यान दीजिएगा आप सब लोग। आगे का जो आपका प्रश्न है वह कहता है साथियों कि निम्नलिखित में से किस अधिवेशन के लिए कांग्रेस ने पहली बार एक महिला अध्यक्ष चुना था। काफ़ी इंपॉर्टेंट है, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और याद रखेंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा कलकत्ता अधिवेशन 1917 में। ठीक है साथियों, कलकत्ता अधिवेशन 1917 में पहली बार महिलाओं को अध्यक्ष चुना गया था और 1917 में साथियों हुए कल जो कलकत्ता में अधिवेशन हुआ था, इसमें अगर बात की जाए तो इसमें सबसे पहली जो महिला अध्यक्ष चुनी गई थी वह कौन थी, तो श्री एनी बेसेंट थी साथियों, याद रखेंगे। ठीक है, अगर पूछा जाए आपसे कि भारतीय सबसे पहला भारतीय कौन, भारतीय महिला कौन थी जो कांग्रेस की अध्यक्ष चुनी गई थी, तो यह भी याद रखिएगा साथियों, आपसे पूछा जा सकता है, तो सरोजिनी नायडू इसका सही आंसर हो जाएगा। ठीक है, बात की जाए, ध्यान दीजिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन पे, भारत में स्थित प्रमुख मत्स्य ग्रहण पोताश्रय कहाँ है?
इसका राइट जो आंसर है वह हो जाएगा आपका साथियों कोचीन में। ठीक है, भारत का प्रमुख मत्स्य ग्रहण पोताश्रय जो है वह कोचीन में अवस्थित है और कोचीन भारत का सबसे बड़े प्रमाण वाला बंदरगाह है, तो इसको भी आप लोग याद रखिएगा। बात की जाए नेक्स्ट तो कहता है टेगा वन में कौन से वृक्ष होते हैं? टेगा वन में कौन से वृक्ष होते हैं? तो ये सभी जो प्रश्न है साथियों उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन याद रखिएगा आपको पूछा भी जा सकता है। ठीक है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका मृदु काष्ठ वृक्ष। चलिए उसके बाद अगर बात की जाए नेक्स्ट तो कहता है प्रथम इस प्रथम स्टेटस में कौन आते हैं? प्रथम स्टेटस में कौन आते हैं? तो ये इंपॉर्टेंट है। इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका पादरी जो है यह प्रथम स्टेटस में आते हैं। जब आप लोग रूस की क्रांति पढ़े होंगे या फिर आप जब वर्ल्ड हिस्ट्री पढ़ेंगे साथियों तो उसमें बहुत सारे ऐसे चीज़ पढ़ेंगे तो, तो उसमें आप देखेंगे कि पहले के समय जो था वह क्या था, तो पादरियों का समय था, पॉप का राज चलता था। अपने भारत में भी देखेंगे तो पहले ब्राह्मणों का, पुरोहितों का क्या चलता था, तो राज चलता था, इसलिए उनको प्रथम स्टेट में रखा गया है। ठीक है, इसको याद रखिएगा। सबसे पहले आपका पुरोहित वर्ग आएंगे, ठीक है, पादरी आएंगे, पोप आएंगे, ठीक है, जो धर्म के प्रमुख हो, सीधा सीधी बात की जाए तो। अगर बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन की तो ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट प्रश्न आपका कहता है उपराष्ट्रपति को पद से हटाने का संकल्प प्रस्ताव कहाँ पेश किया जाता है? याद रखिएगा इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका राज्यसभा को। ठीक है साथियों, उपराष्ट्रपति को हटाने का संकल्प प्रस्ताव सर्वप्रथम राज्यसभा को प्रस्तुत किया जाता है और अनुच्छेद 67 के तहत साथियों क्या करते हैं, तो उपराष्ट्रपति को 14 दिन की पूर्व सूचना पर राष्ट्र राज्यसभा के द्वारा पारित संकलन प्रस्ताव, जिसमें लोकसभा ने क्या करते हैं, तो लोकसभा के सभी सदस्यों को बहुमत से पारित कर दिया जाता है और उपराष्ट्रपति को पद से हटाया जा सकता है। तो इस सारे कथन को आप लोग याद रखिएगा। कहता है लोकसभा अध्यक्ष को शपथ कौन दिलाता है, तो याद रखिएगा साथियों लोकसभा अध्यक्ष को शपथ जो दिलाते हैं वो कौन दिलाते हैं, तो वह आपका हो जाएंगे साथियों क्या हो जाएंगे, तो वह हो जाएंगे क्या आपका प्रोम प्रोमोट स्पीकर, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति। तो याद रखिएगा इनमें से कोई नहीं। ठीक है साथियों, इनमें से कोई नहीं हो जाएंगे, याद रखेंगे। लोकसभा अध्यक्ष केवल लोकसभा का सदस्य के रूप में ही सदस्य लेता है, इसलिए साथियों इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वह आपका क्या हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा, तो प्रोमेट स्पीकर द्वारा दिलवाए जाते हैं। ठीक है, याद रखिएगा साथियों, इसका राइट आंसर हो जाएगा। और किस अनुच्छेद के तहत साथियों, तो याद रखेंगे अनुच्छेद 93। ठीक है, चलिए सारे बात को हम बता रहे हैं। आगे बात की जाए तो कहता है भारत में उच्च न्यायालय की संख्या है, भारत में जो उच्च न्यायालय की संख्या है वह कितनी है, तो याद रखिएगा साथियों उसका जो है 25 है, कितनी है? 25 है, याद रखिएगा। 25वां उच्च न्यायालय की स्थापना 2019 में आंध्र प्रदेश का अमरावती में हुआ था, यह आप लोग याद रखिएगा। अनुच्छेद 214 के आधार पर साथियों उच्च न्यायालय की स्थापना की जाती है, इसको याद रखिएगा आप सभी। नेक्स्ट अगर बात की जाए तो कहता है भारतीय पर्यटन विकास निगम की स्थापना कब हुआ था? भारतीय पर्यटन विकास निगम की जो स्थापना हुई थी कब हुई थी? तो 1966 में हुई थी, ये साथियों याद रखिएगा। 1 अक्टूबर 1966 में हुआ था, याद रखिएगा। बात की जाए नेक्स्ट क्वेश्चन की तो कहता है चौहत्तरवां संविधान संशोधन के अनुसार संविधान में स्थानीय शहरी निकाय के प्रशासन के लिए कौन सी अनु अनुसूची जोड़ी गई थी? याद रखेंगे इसका राइट आंसर जो है वह आपका हो जाएगा ऑप्शन साथियों डी, क्या हो जाएगा? अनुसूची 12, ठीक है, अनुसूची 12 है साथियों, इसको जोड़ा गया था, याद रखिएगा। चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ उन्नीस सौ लिख लीजिएगा बिरानवे, उन्नीस सौ बिरानवे में क्या किया गया था साथियों? तो इसको पारित किया गया था, याद रखिएगा। बात की जाए आगे तो याद रखेंगे कि भारत में ग्रांड ट्रंक रोड किसके शासनकाल में बनाए गए थे, ठीक है, तो यह याद रखेंगे साथियों शेरशाह सूरी के द्वारा बनाया गया था, ठीक है, और इसे शेरशाह सूरी के नाम से ही जाना जाता है। तो इस प्रकार के चीज़ों को याद रखिएगा, ये सिंपल प्रश्न था आपका। आगे बात की जाए तो कहता है लोकहितवादी उपनाम से किसे माना, किसे जाना जाता है? याद रखेंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका साथियों गोपाल हरि देशमुख को, ठीक है, गोपाल हरि देशमुख को साथियों पश्चिम भारत के लोक लोकहितवादी के नाम से जाना जाता है और महादेवी गोविंद रानडे को महाराष्ट्र का सुकरात कहा जाता है, तो यह भी आप लोग याद रखिएगा। आगे बात की जाए, ध्यान दीजिएगा, तो आगे अगर बात की जाए साथियों तो इसको कहता है लंदन में आयोजित निम्नलिखित गोलमेज सम्मेलन में किसके, किसमें महात्मा गांधी उपस्थित थे? क्या वह प्रथम गोलमेज सम्मेलन, द्वितीय गोलमेज सम्मेलन, तृतीय गोलमेज सम्मेलन, किसमें थे? तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर जो है वो आपका हो जाएगा साथियों द्वितीय गोलमेज सम्मेलन में महात्मा गांधी उपस्थित थे, ठीक है, इस बात को याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। कब हुआ था? तो उन्नीस सौ बत्तीस इकतीस में हुआ था, यह भी आप लोग याद रखिएगा। उसके बाद गंगा में दक्षिणी ओर से मिलने वाली नदी है, कौन सी है? तो याद रखेंगे गंगा में दक्षिणी ओर से जो मिलने वाली नदियां हैं वह आपका कौन सी है? तो वो आपका हो जाएगा सोन नदी है। कौन नदी है? सोन नदी है, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है काफ़ी। बात की जाए, ध्यान दीजिएगा नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो यहाँ पे कहता है भारत में कुल्लू घाटी निम्नलिखित में से किसकी खेती के लिए प्रसिद्ध है? भारत में कुल्लू घाटी जो है यह किसकी खेती के लिए प्रसिद्ध है? तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या? तो सेब के लिए, ठीक है। कुल्लू घाटी जो है यह सेब खेत की खेती के लिए प्रसिद्ध है और घाटी हिमाचल प्रदेश में अवस्थित है। यह घाटी कहाँ पे अवस्थित है? तो हिमाचल प्रदेश में अवस्थित है, इसको भी याद रखेगा।
आलू का सबसे अधिक उत्पादन उत्तर प्रदेश में होता है, यह भी याद रखेंगे। और भारत में नींबू का जो और संतरा का लिए प्रसिद्ध जो क्षेत्र है वह आपका नागपुर है, ठीक है। तो इस प्रकार से सारे के सारे चीज़ों को याद रखिएगा। उसके बाद अगर बात की जाए तो कहता है सर्वोच्च न्यायालय में दरपत्र न्यायाधीश को कौन से नियुक्ति करता है? याद रखेंगे सर्वोच्च न्यायालय के, याद रखेंगे सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीश को कौन नियुक्ति करता है, तो बहुत इंपॉर्टेंट है। इसका राइट आंसर जो है वो आपका हो जाएगा क्या, तो इसका सर्वोच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश जो है वह करते हैं, ठीक है। बात याद रखेंगे, यह बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर बात की जाए इसके थोड़ा सा आगे हम चले तो याद रखेंगे साथियों, इसके आगे हम लोग बात करते हैं। कहता है निम्नलिखित विजयनगर निम्नलिखित में से किस नदी के तट पर स्थित है? विजयनगर जो है साथियों यह आपका किस नदी पे है, तो तुंगभद्रा नदी के तट पे स्थित है, इसको याद रखिएगा, ठीक है। और विजयनगर जो है साथियों दक्षिणी का भाग है, याद रखेंगे इसको। विजयनगर राज्य की स्थापना वैष्णव संत विचारधारा के प्रेरणा से हरिहर और बुक्का ने किया था। कब किया था, तो 1336 ईस्वी में किया था, ठीक है। इस सारे चीज़ को याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जालियांवाला बाग नरसंहार पर कांग्रेस जांच समिति की रिपोर्ट के प्रारूप को लिखने का कार्य सौंपा गया था, याद रखिएगा किसके द्वारा, तो यह आपका हो जाएगा, याद रखेंगे काफ़ी इंपॉर्टेंट यह प्रश्न है। थोड़ा सा एक सेकंड साथियों, इसका राइट जो आंसर है वह आपका हो जाएगा ऑप्शन साथियों बी, महात्मा गांधी के द्वारा, याद रखिएगा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है। 13 अप्रैल 1919 को वैसाखी के दिन साथियों अमृतसर के जलियांवाला बाग में एकत्रित निहत्थे भीड़ पर जनरल डायर ने क्या किया था, तो लोगों की जान ले ली थी, अंधाधुंध गोलियां चलाया था। ये बात आप सबको पता होना चाहिए साथियों। और इस समिति ने साथियों याद रखेंगे, इस समिति ने दस हजार से अधिक व्यक्तियों की हत्या होने की संभावना व्यक्त की थी, ठीक है, इसको भी आप लोग याद रखिएगा। बात की जाए आगे तो याद रखेंगे, कहता है बेगूसराय में चौकीदारी कर के विरुद्ध आंदोलन एक हिस्सा था किसका, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका साथ ही सभी ने अवज्ञा आंदोलन का हिस्सा था, याद रखिएगा, ठीक है, इंपॉर्टेंट है, आपसे पूछा जा सकता है। निम्नलिखित में से वह इस्पात या संयंत्र कौन सा है जिसका स्थापना द्वितीय पंचवर्षीय योजना के द्वारा नहीं की गई थी, तो इसका राइट आंसर जो है वो आपका हो जाएगा बोकारो। बोकारो जो है साथियों याद रखेंगे कि बोकारो स्टील कंपनी की स्थापना द्वितीय पंचवर्षीय योजना के आधार पर नहीं हुआ था, इसको याद रखेगा। बोकारो इस्पात इस्पात संयंत्र की स्थापना कब हुई थी, तो 1964 में हुई थी, ये बातें आप लोग याद रखिएगा। बात की जाए आगे तो आगे कहता है ग्राम पंचायत के आय का स्रोत निम्न में से कौन सा है, इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका कौन सा है साथियों, तो याद रखेंगे आपका मेला एवं बाजार, ठीक है, मेला एवं बाजार जो है साथियों यह ग्राम पंचायत के आय का मुख्य स्रोत है। राज्य विधानमंडल अनुच्छेद 243 के अनुसार साथियों अनुसार क्या करता है, तो स्थानीय कर लगाने, उन्हें वसूल करने तथा प्राप्त धन को व्यय करने का अधिकार प्रदान करता है। तो इस प्रकार के चीज़ों को याद रखेगा। अगर बात की जाए आगे तो कहता है पंचायती राज का मुख्य उद्देश्य क्या है? पंचायती राज्य का मुख्य उद्देश्य जो है वह क्या है साथियों? तो याद रखेंगे उसका जो मुख्य उद्देश्य है वह है आपका साथियों, यहाँ ध्यान दीजिएगा, लोग, लोगों को विश्वास, लोगों को विकास मूलन प्रशासन में भागीदारी के योग्य बनाना उनका, उनका मुख्य उद्देश्य है, ठीक है। आगे बात की जाए तो कहता है school to startups इनानिंग इना igniting young minds to innovation 2023 के किस दिवस की थीम थी? इंपॉर्टेंट है और यह अब आपका समसामयिक का घटना का है, करंट अफेयर का यह प्रश्न है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन ए, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस के रूप में इसको क्या किया गया था, इसका थीम था। उसके बाद बात की जाए तो कहता है my life as a comrade पुस्तक किसकी आत्मकथा है? तो यह जो है यह आपका के के शैलजा का है। किसका है? के के शैलजा का क्या है, आत्मकथा है, इनकी पुस्तक है, याद रखिएगा। बात की जाए आगे, याद रखेंगे कोल इंडिया लिमिटेड का नया सीडीएस किसको नियुक्त किया गया है? याद रखेंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका क्या हो जाएगा, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा साथियों आपका ऑप्शन नंबर साथियों आपका बी हो जाएगा, याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट यह प्रश्न है। उसके बाद अगर बात की जाए तो ध्यान दीजिएगा नास्कॉम का नया चेयरमैन किसको नियुक्त किया गया है? याद रखेंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका साथी क्या, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका अनंत माहेश्वरी को, ठीक है। उसके बाद अगर बात की जाए, फटाफट हम चलते हैं क्योंकि यह राष्ट्रीय क्या है साथियों, यह सॉरी यह अंतर्राष्ट्रीय और राष्ट्रीय क्या है करंट अफेयर है, तो ये सभी चीज़ें आपको फटाफट चलते रहते हैं, इसके बारे में डिटेल, डिटेल में हम बात कर चुके हैं पहले भी, पिछले क्लास में ये सभी की सभी आपका करंट अफेयर एक क्लास में हम करवा दिए थे, आप लोग जाकर देख लीजिएगा। राष्ट्रीय पंचायत राज दिवस किस तिथि को मनाया जाता है? इसका राइट आंसर जो है वह आपका हो जाएगा साथी कौन सा, तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन बी साथियों 24 अप्रैल को। 24 अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती दिवस के रूप में मनाया जाता है साथियों। 23 मार्च को प्रतिवर्ष भगत सिंह दिवस के सुखदेव और राजगुरु के शहीद के दिवस के रूप में मनाया जाता है। और आपका याद रखिएगा ये सभी जो है यह राइट आंसर हो जाएगा। चलिए उसके बाद अगर बात की जाए तो आगे चलते हैं हम। नेक्स्ट है आपका कि फरवरी 2023 में साथियों यहाँ पे साइक्लोन गैब्रियल ने किस देश को प्रभावित किया था? इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इसका राइट आंसर जो है वो आपका हो जाएगा साथियों किया? तो न्यूजीलैंड आपका राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए न्यूजीलैंड, ठीक है, याद रखेंगे इस बात को। बात की जाए आगे तो ध्यान दीजिएगा, कहता है अंतर्राष्ट्रीय वन दिवस के अवसर पर टिकली गांव हरियाणा में किसके प्रभावित ग्रीन वॉल परियोजना का शुभारंभ किया गया है? तो याद रखिएगा इसका राइट आंसर जो है वो आपका हो जाएगा साथियों भूपेंद्र यादव के द्वारा, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट है, इस बात को आप सब लोग याद रखिएगा कि भूपेंद्र यादव के द्वारा किया गया था। और इस परियोजना का उद्देश्य अरावली पहाड़ी श्रृंखला के साथियों आसपास पाँच किलोमीटर क्षेत्र को हरा भरा बनाना था। आगे हम बात करें तो कहता है साथियों यहाँ ऑस्कर 2023 में किस फिल्म के गाने नाटू नाटू ने सर्वश्रेष्ठ मूल गीत का पुरस्कार जीता था? यह प्रश्न हजारों बार पूछा गया है और करंट अफेयर में आपसे यह प्रश्न 100% पूछा जाएगा, तो याद रखिएगा इसका राइट आंसर जो है वह आपका हो जाएगा साथियों ऑप्शन ए। यहाँ पे देख लेते हैं हम लोग क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा ऑप्शन ए साथियों आर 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 जो है यह जो है यह आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगर बात की जाए नेक्स्ट, तो नेक्स्ट बात की जाए तो भारतीय क्रिकेट टीम का नया किट स्पॉन्सर किस कंपनी को बनाने की घोषणा की गई है? तो याद रखेंगे इसका राइट आंसर जो है वह आपका हो जाएगा साथियों एडिडास को, ठीक है, याद रखेगा एडिडास को बनाने की घोषणा की गई है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। उसके बाद अंत में जो आपका प्रश्न है वह कहता है साथियों किस वर्ष तक पूरे भारत को डॉपलर देव Doppler weather Doppler weather radar network से जोड़ने की घोषणा की गई है? तो यह जो है इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका 2025। साथियों वर्ष 2025 तक पूरे भारत को डॉपलर वेदर रडार नेटवर्क से जोड़ने की घोषणा की गई है और इसका रडार साथियों 400 किलोमीटर तक के क्षेत्र में होने वाले मौसमी बदलाव की जानकारी देना है, ठीक है। तो इस प्रकार से आपका पूरा सामान्य अध्ययन का प्रश्न डेढ़ सौ समाप्त होता है। यहाँ पे आपका आंसर की दिया गया है, तो जिस साथी को भी प्रॉब्लम हो तो यहाँ से आप लोग आंसर की को मिलान कर लीजिएगा। अब फटाफट चलिए हम चलते हैं आपका मैथ और रीजनिंग के प्रश्नों पे। ध्यान दीजिएगा साथियों, मैथ और रीजनिंग के प्रश्नों पे हम चलते हैं, तो यहाँ पे आप लोग ध्यान दीजिएगा, ठीक है। चलिए फटाफट हम मैथ और रीजनिंग के प्रश्नों को पे पहुँच रहे हैं। यहाँ ध्यान दीजिएगा आप सभी लोग, थोड़ा सा क्लियर हो जाने दीजिए इसको। हाँ चलिए हम फटाफट आपको आंसर बताते चलेंगे साथियों, आप लोग मिलान करते चलिएगा और घर पे बैठकर आराम से बनाइएगा ये मैथ और रीजनिंग का प्रश्न। तो प्रश्न नंबर पहला जो है साथियों इसका राइट आंसर हो जो हो वह आपका हो जाएगा ऑप्शन बी। सेकंड का जो है साथियों इसका भी आपका ऑप्शन बी हो जाएगा। उसके बाद ऑप्शन थर्ड की अगर बात की जाए तो इसका ऑप्शन सी हो जाएगा, ठीक है। अगर फोर्थ की बात की जाए तो इसका क्या हो जाएगा साथियों, ऑप्शन आपका फोर्थ का ऑप्शन आपका हो जाएगा डी साथियों, और फाइव का हो जाएगा आपका सी, सिक्स का हो जाएगा आपका साथियों क्या हो जाएगा तो सिक्स का आपका डी हो जाएगा। फटाफट आप लोग भी चलते चलिएगा, ठीक है। और एट का आपका सिक्स सेवन का हो जाएगा साथियों आपका सी, एट का हो जाएगा आपका डी, एट का आपका, सॉरी साथियों, एट का ए होगा, ठीक है, हाँ एट का ए होगा, हाँ कंफर्म, थोड़ा सा कैलकुलेशन में हमें भी टाइम लग जाता है। उसके बाद आपका नाइन का होगा क्या, तो नाइन का आपका सी होगा, नाइन का सी होगा, सॉरी नाइन का सी होगा, हम काफ़ी गलती कर रहे हैं आज। टेन का क्या होगा, तो टेन का आपका सी होगा, इलेवन का आपका बी होगा, ट्वेल्व का आपका डी होगा। उसके बाद अगर बात की जाए तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, थर्टीन का क्या होगा, तो थर्टीन का आपका बी होगा, फोर्टीन का आपका सी होगा, फिफ्टीन का आपका ए होगा, फिफ्टीन का ए होगा, ठीक है। चलिए उसके बाद सिक्सटीन का आपका क्या होगा, तो सिक्सटीन का याद रखेंगे, सिक्सटीन का आपका सी होगा, सेवनटीन का आपका बी होगा, एटीन का आपका बी होगा, सॉरी एटीन का आपका सी होगा, नाइनटीन का आपका सी होगा, ट्वेंटी का आपका सी होगा, ट्वेंटी वन का आपका सी होगा, ट्वेंटी टू का आपका बी होगा, ट्वेंटी वन का सी होगा, ट्वेंटी टू का बी होगा, ट्वेंटी थ्री का आपका डी होगा। ट्वेंटी फोर पे ध्यान दीजिएगा, ट्वेंटी फोर का आपका क्या हो जाएगा, तो ट्वेंटी फोर का आपका सी होगा, ट्वेंटी फोर का सी होगा, ट्वेंटी फाइव का सी होगा, ट्वेंटी सिक्स का आपका बी होगा, ध्यान दीजिएगा ट्वेंटी सिक्स का आपका बी होगा। ट्वेंटी सेवन पे चलें तो ट्वेंटी सेवन का क्या हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन का हो जाएगा आपका डी हो जाएगा, ट्वेंटी सेवन का। एट का अगर बात की जाए तो सी हो जाएगा। ये सभी जो है रीजनिंग का प्रश्न है साथी, तो आप लोग बनाइएगा ज़रूर से, जितना बनाएगा उतना ज़्यादा आप लोग का प्रैक्टिस बढ़ता जाएगा, ठीक है। ट्वेंटी नाइन का आपका बात की जाए तो इसका बी होगा, ट्वेंटी अगर थर्टी की बात की जाए तो इसका आपका क्या हो जाएगा, ध्यान दीजिएगा, थर्टी का आपका हो जाएगा बी, थर्टी वन का हो जाएगा डी, थर्टी फोर टू का हो जाएगा आपका डी, थर्टी थ्री का हो जाएगा आपका ए, थर्टी फोर का हो जाएगा ए, थर्टी फाइव का हो जाएगा ए, थर्टी सिक्स का हो जाएगा सी, थर्टी सेवन का हो जाएगा आपका सी, थर्टी एट का हो जाएगा आपका सी, थर्टी नाइन का हो जाएगा आपका सी, फोर्टी का हो जाएगा आपका बी, फोर्टी वन का हो जाएगा आपका बी, फोर्टी टू का हो जाएगा आपका सी, फोर्टी थ्री का हो जाएगा आपका, फोर्टी थ्री का हो जाएगा डी, फोर्टी फोर का हो जाएगा बी, फोर्टी फाइव का हो जाएगा आपका बी, फोर्टी फाइव का आपका बी, फोर्टी सिक्स का हो जाएगा ए, फोर्टी सेवन का हो जाएगा ए, फोर्टी एट का हो जाएगा आपका डी, फोर्टी एट का डी, फोर्टी नाइन का हो जाएगा आपका बी, और इस प्रकार से आपका फिफ्टीन का हो जाएगा जो कि अंत है आपका फिफ्टीन का हो जाएगा साथी ए। ठीक है, इस प्रकार से आपका पूरा समाप्त होता है आज प्रैक्टिस सेट नंबर फोर। साथियों क्लास कैसा लगा आप लोग ज़रूर बताएगा। अगर अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। साथियों हम काफ़ी आपके लिए इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्लास लेकर आ रहे हैं और भी आपके लिए जो कि आपका एग्ज़ाम का डेट भी अब आ चुका है तो और भी ज़्यादा आपके लिए क्लासेस हम लेकर आएंगे। तो कोशिश कीजिए कि आप इस यूट्यूब फैमिली पे लोगों को अधिक से जोड़िए ताकि हम आपके लिए मेहनत करें तो हमें कुछ लगना चाहिए कि आप लोग भी हमारे मेहनत को समझ रहे हैं। और इसका पीडीएफ या फिर हमसे बातें करने के लिए, हमसे जुड़ने के लिए आप हमें टेलीग्राम को पे फॉलो कर सकते हैं। ठीक है, तो चलिए आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।